बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देख लीजिए, मैंने ऊपर आपको दिखाया हुआ है कि आज हम जिस कॉलेज के MCQs करने जा रहे हैं वो है Government College For Men Nazimabad के हैं। सो ये physics 1 का यानी फर्स्ट ईयर physics का पेपर है, तो इसको सॉल्व करते हैं, इसके MCQs देखते हैं। और अबाउट this shirt, अगर आप में से कोई लोग मुझे कमेंट्स करते हैं कि यार ये क्या है, तो अगस्त का मंथ है हमारा, तो हम ये this shirt is gifted by my mother. मेरी मदर ने मुझे ये गिफ्ट की है, उन्होंने कहा ये तुम पहनना जब तुम वीडियो बना रहे हो पाकिस्तान के हवाले से, तो इसलिए मैंने इसको पहना हुआ है। So let's start MCQs। So पहला MCQ है, बल्कि मैं ज़रा थोड़ा सा इसको बड़ा कर दूं, मेरा ख्याल है थोड़ा छोटा नजर आ रहा है, ज़रा एक मिनट मुझे दीजिए। ऑलराइट, अब आपको ये साफ नजर आ रहा होगा। देखिए पहले मैं कह रहा हूँ कि if an object is placed at infinity, तो चैप्टर नंबर 10 रे डायग्राम आपने पढ़ी है। इन्फिनिटी पे जब ऑब्जेक्ट रखा होता है उससे आने वाली लाइट रेज क्या होती हैं, पैरेलल होती हैं। और जब भी पैरेलल लाइट रेज किसी कॉन्वेक्स लेंस के ऊपर हम लोग उसको फॉल करवाते हैं तो कहाँ मिलती हैं, फोकस पे। तो सीधे सीधे जवाब है इसका एट एफ। तो जो इमेज फॉर्म करेगा वो कहाँ पर करेगा, एट एफ पे करेगा। नेक्स्ट वन हमारे पास कह रहा है the number of significant figure in 1.6 exponent -19 electron या प्रोटॉन का चार्ज होता है ये, इसमें सिग्निफिकेंट फिगर कितने हैं, केमिस्ट्री वाले ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं। वैसे मेरे हिसाब से इसमें दो सिग्निफिकेंट हैं, सो मैं इसको 2 को इसको मार्क कर देता हूँ, ठीक है, दो सिग्निफिकेंट हैं। नंबर 3 में वो कह रहा है the resultant of two forces of same magnitude F, दोनों का मैग्नीट्यूड F है, making an angle of 180 degree. अब इसको देखो ऐसे समझ लो कि अगर एक फोर्स इधर है और उसका मैग्नीट्यूड F है मेरे पास, और दूसरी फोर्स यहाँ डॉट बना देता हूँ, ठीक है, दूसरी फोर्स इधर है और उसका मैग्नीट्यूड भी F है। अब दोनों के दरमियान एंगल आप देख सकते हो कितना, 180 डिग्री। तो 180 डिग्री को हम लफ्ज इस्तेमाल करते हैं ऑपोजिट। तो मेरा ख्याल है अगर दो इक्वल एंड ऑपोजिट फोर्सेज लग रही हो तो एक दूसरे को क्या करेंगी, कैंसिल कर देंगी, तो जवाब कितना आएगा, 0। So the option is 0। Next one हमारे पास कह रहा है the ratio of unit of linear momentum and angular momentum. तो मुझे बताएं लीनियर मोमेंटम जिसको हम P लिखते हैं, एंगुलर मोमेंटम जिसको हम L लिखते हैं, इन दोनों के यूनिट लिख लेते हैं। लीनियर मोमेंटम का SI unit है न्यूटन सेकंड और एंगुलर मोमेंटम का SI unit होता है जूल सेकंड, ठीक है, SI units हम लोगों ने लिख लिए हैं। तो सेकंड से सेकंड कैंसिल कर दीजिए, तो न्यूटन डिवाइडेड बाय जूल ये हमारे पास निकल के जवाब आएगा। So newton divided by joule ये है जवाब। ओके, नेक्स्ट वन हमारे पास कह रहा है the SI unit of intensity of sound. Sound की इंटेंसिटी का जो यूनिट है, याद रखिएगा, now be careful इस MCQ को करने से पहले, एक है इंटेंसिटी लेवल और एक है इंटेंसिटी, इनमें फर्क है। इंटेंसिटी का यूनिट है वॉट पर मीटर स्क्वायर इंटेंसिटी का, और इंटेंसिटी लेवल का हमारे पास यूनिट बेल होता है, जिसको हम फिर मॉडिफाई करके क्या डेसीबेल पढ़ते हैं। तो अब इसने यहाँ क्या लिखा है, the SI unit of intensity of sound. तो साउंड इंटेंसिटी का जो यूनिट है ये है वाट पर मीटर स्क्वायर। हो सकता है कुछ लोग इस सबब यहाँ पे मुझे कमेंट्स करें कि सर जो SI unit of intensity of sound है वो डेसीबल है, डेसीबेल इंटेंसिटी लेवल का है, इंटेंसिटी का नहीं है, right. The angular speed of the minute hand of the clock is, clock के मिनट हैंड की क्या एंगुलर स्पीड होती है, इससे पहले डीजे वाले पेपर में मैंने ये करवाया हुआ है, आप वहां से इसको देख सकते हैं। मैं आपको आपका टाइम बर्बाद नहीं करूंगा, बट मेरा ख्याल है पाई डिवाइडेड बाय 1800 हमारा जवाब था, जो कि इसमें मुझे नजर नहीं आ रहा, तो इसमें मिस प्रिंट होगा। ओके, तो मैंने वहां पे बताया था कैसे निकालते हैं एंगुलर स्पीड के delta theta upon delta t करते हैं। तो मिनट हैंड है तो पूरा एंगल जो है वो 2 पाई बनता है एक पूरे सर्कल में, और मिनट हैंड को अगर आप सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो वो 60 मल्टीप्लाई बाय 60 होता है ना, तो 2 1 ज़ा एंड 2 3 ज़ा एंड 3 6 ज़ा 18, तो पाई अपॉन 18 और 0 0, ये हमने वहां पे बताया था रेडियन पर सेकंड। यहाँ जवाब नजर नहीं आ रहा, I believe so, आप इसको वहां से देख लेंगे। Light year is a unit of, ये भी डीजे वाले के अंदर हम लोगों ने किया था, लाइट ईयर किसका यूनिट है, डिस्टेंस का है हमारे पास। तो वेरी क्विकली आगे की तरफ चलते हैं। कह रहा है the ratio of the dimension of the force and momentum. तो आप क्या कर लीजिए, फोर्स और मोमेंटम दोनों की डायमेंशन को लिख लीजिए। तो ये रेशियो कह रहा है ना, यस, तो डायमेंशन ऑफ फोर्स और डायमेंशन ऑफ मोमेंटम पी। अब फोर्स के यूनिट होता है न्यूटन और डायमेंशन और जो सॉरी मोमेंटम का होता है हमारे पास न्यूटन सेकंड। क्या ख्याल है, ऐसा है? तो मैं अगर न्यूटन से न्यूटन को कैंसिल कर देता हूं तो 1 अपॉन सेकेंड, अब सेकंड जो है वो टाइम है, टाइम की डायमेंशन क्या होती है टी, तो ये ऊपर जाकर क्या हो जाना चाहिए T inverse. So that will be the dimension of हमारे पास किसकी आ जाएगी, फोर्स और मोमेंटम की रेशियो की। सो टी इनवर्स मुझे इसमें से कहाँ नजर आ रहा है, ये नजर आ रहा है तीसरा option. So this is T inverse. Next one हमारे पास है I cap, j cap, k cap are the unit vector, x y z axis के हैं, ठीक है। Then के क्रॉस जे, तो अगर आपने क्रॉस प्रोडक्ट की वीडियो देखी हो तो मैंने तो ऐसे समझाया हुआ है कि ये है आई कैप, यहाँ पे लिखिए जे कैप और यहाँ लिखिए के कैप, ठीक है। और मैंने आपसे कहा था कि आपने एंटी क्लॉकवाइज जाना है, तो अगर आई और जे को क्रॉस करेंगे तो जवाब के आएगा, और अगर इस डायरेक्शन के ऑपोजिट जाएंगे तो माइनस में होगा। तो अब वो हमसे कह रहा है के क्रॉस जे, तो के को जे से मल्टीप्लाई करें तो क्या बनता है आई, लेकिन आप देखें डायरेक्शन ऑपोजिट नहीं है, so it is minus I cap, this is the answer. So minus I cap ये नंबर 2 हमारे पास है। नेक्स्ट हमारे पास है the dimension of capital G. तो अगर आपको डायमेंशन निकालनी आती है तो आप बड़ी आसानी के साथ इसको कर सकते हैं। तो मुझे बताइए कैपिटल जी की डायमेंशन, सबसे पहले तो इसका यूनिट बताइए। तो इसका यूनिट होता है newton metre square upon kilogram square.
न्यूटन की डायमेंशन आप जानते हैं MLT -2 और मीटर की डायमेंशन L, उस पर स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दीजिए। किलोग्राम मैस है तो मैस की डायमेंशन M और उस पर स्क्वायर है तो स्क्वायर अप्लाई कर दें। तो एक M से एक M आपका ये कैंसिल हो गया, ठीक है। सो मुझे बताइए यहाँ पर L को L square से मल्टीप्लाई करें, ये बन गया L cube और T की पावर -2 एज it is है। एक m cancel है तो m की पावर 1 जब न्यूमरेटर में जाएगा तो m की पावर कितनी हो जाएगी, -1। So m inverse L cube T raise to power -2, m inverse L cube T raise to power minus cube, option number 1। Okay, the unit of luminous intensity, <clears throat> basic unit की तादाद 7 है, तो 7 जो बेसिक यूनिट है वो आपको याद होने चाहिए। तो अगर आपको याद है तो आपको पता है ल्यूमिनस इंटेंसिटी का जो यूनिट है वो है हमारे पास candela. Next one, if the ratio between the magnitude of the cross product to the dot product, ratio का मतलब वही डिवाइड कीजिए क्रॉस प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट का जो वो है, यानी इन दोनों की रेशियो लीजिए और and that is equal to 1, ठीक है। If the ratio between the magnitude of cross product and dot product, दोनों के मैग्नीट्यूड की रेशियो कितनी है, 1 है, तो वो कह रहा है एंगल क्या होगा दोनों वेक्टर के दरमियान। अब इसको देखो आपने कैसे करना है। अगर मैं क्रॉस प्रोडक्ट करता हूं तो क्रॉस प्रोडक्ट होता है ए क्रॉस बी और डॉट प्रोडक्ट की बात करता हूं तो वो होता है ए डॉट बी। अब अगर मैग्नीट्यूड की बात करते हैं तो ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड होता है ए बी साइन थीटा और ए डॉट बी का मैग्नीट्यूड होता है A B cos theta. A B से A B cancel, sine theta upon cos theta कितना होता है, टेंजेंट थीटा। वो हमसे क्या कह रहा है, ये जो रेशियो है हमारे पास क्या निकल गया है, टेंजेंट थीटा। ये जो रेशियो है मैग्नीट्यूड की ये किसके बराबर है, 1 के। तो आप theta is equal to tangent को वहां ले जाएं, टेंजेंट इनवर्स 1, कैलकुलेटर से पूछ लीजिए टेंजेंट इनवर्स के 1 कितना होता है। I believe so कि ये 45 डिग्री होता है, क्योंकि 1 अपॉन अंडर रूट 3 30 पे होता है, फिर 1 तो 45 है मेरे हिसाब से। बहरहाल आप इस तरीके से करके देख सकते हैं, टेन इनवर्स 1 कीजिएगा तो मुझे यकीन है कि 45 डिग्री इसका जवाब आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वन कह रहा है ए क्रॉस ए। तो अभी अगर हम क्रॉस प्रोडक्ट को कर लेते हैं तो किसी वेक्टर का अगर क्रॉस हम उसके अपने साथ करते हैं, ये सारी बातें वैसे बहरहाल थ्योरी में तो बहुत ज़्यादा डिस्कस कराते हैं टीचर। तो ए क्रॉस ए का मतलब है कि पहले वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्रॉस के बाद दूसरे वेक्टर का मैग्नीट्यूड और साइन के बाद दोनों के दरमियान एंगल। तो अब मुझे बताओ जो जिस डायरेक्शन में ये वेक्टर है, मुझे नहीं मालूम इसकी डायरेक्शन कौन सी है, बट इसकी कोई डायरेक्शन तो होगी, एग्जैक्टली वही डायरेक्शन इसकी भी है। तो अगर मैं एक इस तरफ इशारा करता हूँ, दूसरा इशारा भी इस तरफ करता हूँ, तो ये दोनों इशारे एक ही तरफ हो गए ना, तो ये दोनों आपस में क्या है, पैरेलल। पैरेलल का मतलब दोनों के दरमियान एंगल कितना है, 0। सो चूंकि दोनों की डायरेक्शन सेम है तो दोनों का आपस में एक दूसरे के साथ एंगल कितना होगा, 0। और साइन 0 हो जाए तो साइन 0 का जवाब 0 होता है, 0 को मल्टीप्लाई करो तो पूरा आंसर 0 बनता है। सो यहाँ पर हमारे पास होगा 0 वेक्टर। अच्छा, इसको नल वेक्टर भी लिख सकता था लेकिन उसे जीरो वेक्टर लिखा हुआ है तो हम जीरो कह रहे हैं, और नल वेक्टर बोले तो फिर भी आपको याद रखिएगा अगर किसी वेक्टर का जवाब मैग्नीट्यूड जीरो आता है तो वो नल वेक्टर कहलाता है हमारे पास।
If the power of the converging lens is 4 diopter, what is the focal length of the lens? ये वैसे रिड्यूस सिलेबस में तो नहीं है, लेकिन बहरहाल कर लेते हैं इसको। तो हम जानते हैं कि जो पावर होती है हमारे पास वो होती है 1 अपॉन फोकल लेंथ, जबकि फोकल लेंथ किस में होगी, मीटर में होगी, अच्छी तरह याद रखिएगा। सो फोकल लेंथ अगर मैंने निकालनी है तो 1 अपॉन पावर, और पावर मुझे किस में दी हुई, डायोप्टर में होती है हमारे पास, और कितनी डायोप्टर है, 1/4। सो this is 1/4। और अगर मेरे जवाब सेंटीमीटर में है तो मैं इसको सेंटीमीटर में कैसे कन्वर्ट करूंगा, तो ये मेरा 0.25 हो जाएगा। तो 0.25 मीटर है, तो मैं इसको 100 से मल्टीप्लाई करूंगा तो this become 25 centimetre, ठीक है। So 25 centimetre is my answer. Next one कह रहे हैं the length of the compound microscope. Compound microscope की लेंथ क्या होती है? देखिए मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ, थ्योरी की तरफ मैं मूव करता हूँ। I believe so कि अगर आपकी थ्योरी स्ट्रांग है तो आप बहुत सारी चीज़ों के जवाब बड़ी अच्छे तरीके से दे सकते हैं और समझ सकते हैं। तो अगर आपको याद हो, कंपाउंड माइक्रोस्कोप में हमने पहला लेंस बनाया था जिसका नाम था ऑब्जेक्टिव, और दूसरा लेंस बनाया था जिसका नाम था हमारे पास आई पीस, नजर आ रहा होगा, यस। तो यहाँ पर हमने एक ऑब्जेक्ट रखा था, इस ऑब्जेक्ट से यहाँ पर एक हमारे पास इमेज बना था। तो लेंस से लेकर इमेज तक का जो डिस्टेंस होता है वो हमारे पास क्या कहलाता है, क्यू। ऑब्जेक्टिव का है तो क्यू not. इस क्यू not को उसने पहला लेंस कहा हुआ है तो उसको मैं कह लेता हूँ Q1, ठीक है। पहले लेंस का जो इमेज है वो दूसरे लेंस के लिए किसके तौर पे बिहेव करता है, ऑब्जेक्ट के तौर पे, सही है ना ये बात। तो पहले लेंस का इमेज दूसरे के लिए ऑब्जेक्ट बन गया, तो लेंस से लेकर ऑब्जेक्ट तक का डिस्टेंस क्या कहलाता है, पी। चूंकि आई पी से है PE कह रहे हैं, लेकिन उसने इसको दूसरा लेंस कहा है तो मैं इसको कह रहा हूँ P2। तो दोनों लेंसेज के दरमियान जो डिस्टेंस होता है इसी को लेंथ ऑफ कंपाउंड माइक्रोस्कोप कहते हैं। तो कंपाउंड माइक्रोस्कोप क्या हुआ, Q1 plus P2, या हम इसको कह सकते हैं Q0 plus PE, सही है। तो Q1 plus P2, Q1 plus P2, तो पहला जवाब है हमारा। नेक्स्ट वन कह रहा है if A is equal to A I cap, B is equal to B J cap, then B cross A will be. तो B cross A हमारे पास क्या होगा, देखो ये हमने आपको मॉडल पेपर में भी सॉल्व कराया था, तो ये आपको आना चाहिए, आसान सा है ये हमारे पास। कैसे हो जाएगा, देखिए अगर मैं कहता हूं B cross A, तो मुझे सबसे पहले B vector को लिखना है, और B vector मुझे कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है B J cap cross, उसके बाद वेक्टर A है, तो वेक्टर A मुझे दिया हुआ है A I cap. अब ये B और A तो मैग्नीट्यूड है, इसको B A लिखो या A B लिखो, मैग्नीट्यूड से कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, J cross I, अब इसका क्या बनता है, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको याद करवाया था, ठीक है, बल्कि रिमाइंड करवाया था आई कैप और जे कैप और के कैप। तो अब आप मुझे बताइए अगर मैं जे से आई की तरफ जा रहा हूं तो क्या आएगा, के। लेकिन देखें ये ऑपोजिट डायरेक्शन नहीं है, मुझे तो एंटी क्लॉकवाइज जाना था ना, ये क्लॉकवाइज जा रहा हूं, तो अगर मैं ऐसे जा रहा हूं तो ये माइनस के हो जाएगा। सो ए बी और माइनस के कैप, तो ये माइनस ए बी और साथ में k cap, this will be my answer.
So minus AB k cap, ये रहा मेरा जवाब तीसरे नंबर पे। ओके, नेक्स्ट वन है velocity of the body is decreasing then the acceleration। अगर वेलोसिटी कम होगी तो एक्सेलरेशन को नेगेटिव एक्सेलरेशन हम कहते हैं। ये बहुत सारी दफ़ा आप लोगों ने मैट्रिक में फर्स्ट ईयर में भी पढ़ते रहे हैं न्यूटन लॉस में। नेक्स्ट हमारे पास है when a body slide over a surface the kinetic friction and the static friction are related। देखो जब कोई चीज़ चल रही होती है तो उसकी फ्रिक्शन और जब कोई चीज़ रुकी होती है तो उसकी फ्रिक्शन में क्या क्या फ़र्क है मुझे बताओ। एक गाड़ी को कुछ लोग धक्का लगा रहे हैं और वो आस्ता आस्ता चलनी शुरू हुई, आपने आके उसको साथ हेल्प की और धक्का लगाना शुरू किया, तो चलती गाड़ी को धक्का लगाना, पुश करना ज़्यादा आसान है मुझे बताइए, या एक रुकी हुई गाड़ी को पुश करना ज़्यादा आसान है? सो आप बोलेंगे काइनेटिक यानी जो चल रही है उसको चलाना, मजीद चलाना ज़्यादा आसान होगा आपके लिए। तो काइनेटिक फ्रिक्शन कम होती है और स्टैटिक फ्रिक्शन ज़्यादा होती है, ये अच्छी तरीके से याद रखिएगा, ठीक है। सो स्टैटिक फ्रिक्शन ज़्यादा होगी, FS ज़्यादा होगा और FK kinetic friction हमेशा कम होगा, राइट। सो काइनेटिक कम होना चाहिए, स्टैटिक ज़्यादा होना चाहिए। This will be my answer. Next one हमारे पास है, अच्छा कुछ स्क्रीन से आउट हो रहा है, मैं ज़रा इसको, मुझे एक सेकंड दें, मैं इसको एडजस्ट कर दूं। अच्छा जनाब, कह रहे package is drop from a height from a bridge, एक ब्रिज से हमने उसको ड्रॉप किया है, सिर्फ छोड़ा है। ड्रॉप करने का मतलब होता है फ्री फॉल। ओके, कह रहा है at the end of the 3 second of the free fall, free fall इसने खुद भी कह दिया कि 3 सेकंड बाद the speed of the package, package की स्पीड हमारे पास क्या होगी। तो अगर हम इक्वेशन ऑफ मोशन को ही याद कर लें, वैसे तो इक्वेशन ऑफ मोशन की क्वेश्चन रिड्यूस सिलेबस में नहीं है, तो फाइनल वेलोसिटी अगर वो हमसे पूछ रहा है तो vi plus और फ्री फॉल के लिए हम GT लगा रहे थे, यही बात ना, सही पढ़ रहा हूँ ना मैं, हमसे the speed, yes final speed मालूम करने को कह रहा है। तो चूंकि हमने फ्री फॉल कराया, ड्रॉप किया है, तो इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो हो गई और g की वैल्यू होती है 9.8 और टाइम 3 सेकंड है, तो फाइनल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, अगर इसको 10 मान लूँ तो 10 3 30, तो 30 के आसपास होना चाहिए मेरा जवाब। तो 30 के आसपास 29.400, यस 29.4, ये 30 के आसपास यही बनेगा जवाब, ठीक है। नेक्स्ट वन हमसे वो कह रहा है कि 1500 kg vehicle start from rest, 1500 kg उसका मास है, रेस्ट से स्टार्ट किया, वही बात है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो होती है, रेस्ट का मतलब है, और एक्सेलरेट किया यूनिफॉर्मली। याद रखिएगा इक्वेशन ऑफ मोशन की शर्त है कि एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म होनी चाहिए, तो जब भी यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का लफ्ज़ सुने तो बस समझ जाएं कि इक्वेशन ऑफ मोशन यूज होगा। So accelerate uniformly and attain, और हासिल कर लेता है एक वेलोसिटी 40 मीटर पर सेकंड की 10 सेकंड के अंदर। तो फोर्स क्या होगी, अभी हम निकाल लेते हैं फोर्स, कोई इशू नहीं है फोर्स को निकालना। हम जानते हैं जब कभी फोर्स का फॉर्मूला आता है तो हमें याद आता है कि F, एक मिनट ज़रा मुझे ज़रा दीजिएगा। अच्छा जी, जब भी फोर्स हमारे पास आती है तो हम जानते हैं फोर्स का फॉर्मूला होता है ma, तो F is equal to M, मेरे पास मैस हमें कितना दिया हुआ है, 1500 दिया हुआ है, और एक्सेलरेशन क्या होगी? क्या मैं एक्सेलरेशन क्या नहीं जानता, final velocity minus initial velocity divided by t। अगर आप कहें तो मैंने equation first equation of motion समझ ले मैंने यूज की है, ऐसा कह लें आप। So F is equal to 1500 multiply by final velocity जो अटेन की है वो है 40 metre per second, initial velocity 0 है और टाइम है 10 सेकेंड। तो -0 तो मेरा ख्याल ख़त्म हो जाएगा, हटा लेता हूँ। तो 0 से 0 कैंसिल, 4 और 4 को अगर आप 1500 से मल्टीप्लाई करें तो this become 6000 and the unit is newton. So 6000 newton must be my answer और ये रहा मेरे पास जवाब 6000 न्यूटन। ओके, नेक्स्ट वन हमारे पास फिर स्क्रीन से आउट हो रहा है, एक सेकंड दीजिएगा मुझे। अच्छा जी, कह रहा है कि the acceleration due to gravity on the planet Jupiter is 2.6 time that of the earth gravity. चलें ठीक है, मान लेते हैं इसकी बात जनाब। तो वो कह रहा है कि जो प्लेनेट जुपिटर है उसकी ग्रेविटी जमीन से 2.6 टाइम ज्यादा है। Okay, what will be the mass of the body on the Jupiter if its mass on the earth is m? जमीन पे अगर उसका मास m है तो जुपिटर पे मास कितना होगा? जुपिटर पे ग्रेविटी जमीन के मुकाबले में ज्यादा है, 2.6 टाइम है। लेकिन हम ये बात जानते हैं कि ग्रेविटी की जब हम बात करते हैं तो मास का कोई इसमें अमल दखल नहीं है। मतलब अकॉर्डिंग टू जो न्यूटन ने हमें बताया था कि बल्कि न्यूटन सॉरी मैं कह रहा हूँ गैलीलियो ने हमें ये बात बताई थी कि अगर हम किसी मेटेलिक बॉल को और किसी कबूतर के पर को दोनों को एक साथ ड्रॉप करें तो in the absence of air friction, हवा नहीं होनी चाहिए, तो अगर एयर मौजूद नहीं है तो वो मेटल का बॉल और वो कबूतर का पर दोनों एक साथ जमीन पर आएंगे, ये याद रखिएगा। तो मैस का कोई लेना देना नहीं है यहाँ पर। सो उसका मैस m होगा। अच्छा, इसके ऊपर आप चाहें तो BBC 1 करके BBC ने डॉक्यूमेंट्री बनाई हुई है कि यानी आप ये कह सकते हैं ग्रेविटी एक्सपेरिमेंट और BBC लिख दें यूट्यूब में तो आपको दिखा देगा, आपको बड़ी अच्छी तरह समझ में आएगा। उन्होंने बहुत बड़ा हॉल है जिसमें से उन्होंने एयर सारी निकाल के और उसके बाद एक पर को यानी कबूतर के परों को और मेटल की बॉल को, बहुत भारी मेटल की बॉल को दोनों को एक साथ रिलीज किया और दोनों एक साथ ज़मीन पे आए। So you can see that experiment और अपने कॉन्सेप्ट को बेहतर कर सकते हैं। सो मैथ्स का ग्रेविटी से कोई लेना देना नहीं है। So answer is M। Okay, next one number 22 कह रहा है the centripetal acceleration of body moving along the circle is, centripetal acceleration v square upon r होती है। फिर हम v की जगह पे जब r omega put करते हैं, ठीक है, मैं जरा क्विकली इसको बता दूं, वैसे तो ये थ्योरी का क्वेश्चन है, हमें याद होना चाहिए। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है v square upon r। अगर v की जगह पे हम r omega put करते हैं तो ये बन जाता है r square omega square upon r, r से एक r cancel, तो हमारे पास जवाब आ जाता है r omega square. और ओमेगा जिस तरह के हम जानते हैं टाइम पीरियड का फॉर्मूला होता है 2 pi upon omega. So this implies that omega को अगर मैं इधर ले जाऊं, टी को इधर ले आऊं, तो ये बन जाएगा 2 पाई अपॉन टी।
अब ये ओमेगा की वैल्यू उठा के अगर मैं यहाँ पे पुट करता हूँ तो मेरी जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है वो हो जाएगी r n 2 pi upon t पे होल स्क्वायर। तो ये स्क्वायर 2 पे आएगा तो 4 पाई पे आएगा तो पाई स्क्वायर, और आर पे तो कोई स्क्वायर नहीं है, डिवाइडेड बाई ये स्क्वायर टी पे आएगा तो t square. So this is the formula, 4 pi square r upon t square, 4 pi square r upon t square, this is the formula. मेरा ख्याल है आसान समझ में आ रहे होंगे, ठीक है। नेक्स्ट वन नंबर 23 कह रहा है a projectile has is speed maximum at the moment. Projectile की स्पीड कहां पर मैक्सिमम होती है? अभी हम बता रहे थे जनाब कहां पर मैक्सिमम होती है। देखिए जब हम किसी प्रोजेक्टाइल को प्रोजेक्ट करते हैं तो वो ऐसे जाके यहाँ गिरता है। हॉरिजॉन्टल स्पीड तो थ्रू आउट कांस्टेंट रहती है, लेकिन जो वर्टिकल स्पीड है, वर्टिकल वेलोसिटी है, वो पहले तो ज़्यादा होती है, बाद में बहुत ख़त्म हो जाती है मैक्सिमम हाइट पे जाकर, और फिर उसके बाद दोबारा होना शुरू होती है, दोबारा जो वर्टिकल वेलोसिटी है वो दोबारा अचीव होती है। सो ये है एक पॉइंट, और दूसरा पॉइंट है ये वो पॉइंट जहां से हमने प्रोजेक्टाइल को लॉन्च किया और जहां जाके उसने इंपैक्ट किया, वापस ज़मीन से टकराया। ये दो पॉइंट पर हमारे पास याद रखिएगा प्रोजेक्टाइल की जो स्पीड है वो मैक्सिमम होती है। ओके, उसकी जो वेलोसिटी है, रिजल्टेंट वेलोसिटी कह लें, मैक्सिमम होती है। वो अलग बात है, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी यहाँ पर और हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी यहाँ पर सेम है, यहाँ पर भी सेम है, यहाँ पर भी सेम है, यहाँ पर भी सेम है, हर जगह सेम है। लेकिन यहाँ पर वर्टिकल वेलोसिटी और यहाँ पर वर्टिकल वेलोसिटी भी सेम है, तो सेम पॉइंट के ऊपर वर्टिकल वेलोसिटी ऑलमोस्ट सेम होती है। तो बहरहाल अगर मैं रिजल्टेंट वेलोसिटी या सिर्फ वेलोसिटी की बात कर रहा हूँ, सो जहां से लॉन्च किया है, जहां पे उसने इंपैक्ट किया है, तो projection, point of projection yes, hitting the ground yes, तो बोथ ऑफ these, तो बोथ ऑफ these, ये दोनों पॉइंट है। नेक्स्ट वन कह रहा है the linear and angular velocities of particle moving about the centre of the circle of radius r are related by. तो अगर आपने थ्योरी की वीडियो देखी हो चैप्टर नंबर 4 की, तो मैंने बताया कि v हमारे पास, हमने ड्राइव किया हुआ है v is equal to r omega, और जब हमने इसके ऊपर एरो लगाया था तो हमने लिखा था ओमेगा क्रॉस r। ये इस तरीके से जब क्रॉस प्रोडक्ट की जबान में हम लिखते हैं तो पहले ओमेगा लिखेंगे फिर क्रॉस r लिखेंगे, ये अच्छी तरीके से याद रखिएगा। सो हम देख लेते हैं हमारे पास ऑप्शन कौन सा है। ओमेगा क्रॉस एफ नहीं, आर क्रॉस ओमेगा नहीं, v cross J r cross v नहीं। मेरा ख्याल है ये दूसरा ऑप्शन है, लेकिन ये दूसरा ऑप्शन जो है ना ये थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ हुआ है, यानी इसको लिखना चाहिए था ओमेगा क्रॉस are, इसने आर क्रॉस ओमेगा लिख दिया, कोई बात नहीं। नेक्स्ट वन, अगले इसमें वो कह रहा है हमसे कि the angle subtended at the centre of an arc, एक आर्क है और उस आर्क का एंगल क्या होगा ये पूछ रहा है, ठीक है। और वो आर्क कौन सी है, whose length is double to that of the radius. तो वो कह रहा है जो जो लेंथ है वो रेडियस से डबल है, आर्क लेंथ। तो मैं इसको ऐसे कर लेता हूं, देखिए कि मैं ये जानता हूं कि s बराबर होता है r theta, तो थीटा की वैल्यू होगी s upon r। Agree करते हैं आप इससे, क्योंकि मैंने एंगुलर डिस्प्लेसमेंट या एंगल मालूम करना है, तो ये s जो होता है ये आर्क लेंथ होता है, तो ये आर्क लेंथ जो है ना ये डबल है रेडियस से, यही वो कह रहा है ना, आर्क लेंथ डबल है, तो r से r cancel कर दें तो हमारे पास 2, और एंगुलर जो डिस्प्लेसमेंट है उसका यूनिट क्या होता है हमारे पास रेडियन, ऐसा यूनिट हमारे पास 2 रेडियन आ गया। हम ये बात जानते हैं कि 1 रेडियन हमारे पास बराबर है 57.3 डिग्री के, तो मुझे बताइए 2 रेडियन फिर हमारे पास किसके बराबर होगा, 2 मल्टीप्लाई बाय 57.3। तो मेरा ख्याल से कर लीजिए, मैं ऑप्शन अगर देख रहा हूं तो 50 50 100 और 7 से 14, तो एक 114। सो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन है 114। ओके, कोई कंफ्यूजन आप कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है 26 कह रहा है when the angular velocity of the disc decrease, angular velocity एक डिस्क घूम रही है और वक्त के साथ साथ उसकी एंगुलर वेलोसिटी कम हो रही है, तो वो कह रहा है कि एंगुलर एक्सेलरेशन और एंगुलर वेलोसिटी, तो अगर आपने थ्योरी देखी हो मैंने बताया था अगर एंगुलर वेलोसिटी की डायरेक्शन कम हो रही है तो एंगुलर वेलोसिटी एंगुलर एक्सेलरेशन दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट होंगे। तो ऑपोजिट के लिए लफ्ज यहाँ पे एंटी पैरेलल लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, सो एंटी पैरेलल। और अगर वो कहता है if the angular velocity of the disc increases, तो फिर मैंने ऑप्शन टिक करना था पैरेलल। ओके, नेक्स्ट वन 27, वो कह रहा है कि if the radius of the earth were to shrink and mass were to remain the same, radius को कम कर रहे हैं लेकिन मास उसी तरीके से हमारे पास, और किसका हम कम कर रहे हैं, अर्थ का। तो कह रहा है acceleration due to gravity on the surface of the earth, तो जनाब अली आपने रेडियस को, radius of the earth were to shrink and mass were to remain the same. अच्छा, रेडियस कितना श्रिंक किया ये नहीं बताया, तो मैं फिर इक्वेशन लिखता हूं और आपको समझा देता हूं। देखिए ग्रेविटी का जो फॉर्मूला है वो हमारे पास है capital G M E upon R E square, ये कहा है सरफेस पर। सो अगर मैस को मैंने नहीं किया और मैं रेडियस को कम कर रहा हूं तो ये कम होगा तो ये क्या होगा, इंक्रीज होगा। बात समझ में आ रही है? मैस को तो रिमेन्स the same है ना, और जी तो वैसे ही कांस्टेंट होता है कैपिटल जी, तो रेडियस अगर हम कम करेंगे, श्रिंक करने का मतलब क्या होता है, रेडियस कम करना, तो ग्रेविटी इंक्रीज करेगी। सो इसका जवाब है increases. Next one, the value of the gravitational constant capital G was determined experimentally. किसने एक्सपेरिमेंटली डिटरमिन की थी? मैट्रिक का क्वेश्चन है और इस तरह की हिस्ट्री के क्वेश्चन मैं समझता हूँ नहीं देने चाहिए, हर बच्चे ने इस तरह से नहीं पढ़ा होता, ये तो हम लोगों को रट्टा लगा होता है, मुझे तो खैर रट्टा लगा हुआ है, 10 दफ़ा मैंने किताब में ये पढ़ा हुआ है। तो हेनरी कैवेंडिश ने किया था, तो कैवेंडिश लिखा हुआ है, मुझे तो इसका पूरा नाम रटा हुआ है हेनरी कैवेंडिश, तो मैं हेनरी कैवेंडिश के ऊपर टिक कर रहा हूँ। नेक्स्ट 29 कह रहा है if a man goes above the earth surface, जमीन की सरफेस से ऊपर जा रहा है, to a distance equal to thrice the earth radius, जमीन के रेडियस के 3 टाइम ऊपर जा रहा है, कह रहा है the value of the acceleration due to gravity at that point, वहां पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कहां होगी, क्या होगी, ये बतानी है। तो याद रखिएगा हमारा चैप्टर नंबर 6 का न्यूमेरिकल नंबर 5 में उसने यानी जितना ज़मीन का रेडियस है इतना ऊपर और जितना ज़मीन का रेडियस है उसका डबल ऊपर, तो इसने ट्रिपल ऊपर कर दिया, थ्राइस कर दिया। तो वहाँ मैंने ये बात समझाई थी कि अगर ये ज़मीन है, सेंटर से लेकर सरफेस तक का डिस्टेंस हमारे पास रेडियस ऑफ अर्थ है और हम इसका 1, 2 और 3 टाइम्स ऊपर जा रहे हैं, ठीक है। सो ये सब क्या हो जाएगा, आर ई, आर ई और आर ई। तो मुझे बताइए सेंटर से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो कितना हो गया, 1 2 3 4, so this become 4 RE। तो अगर हम जी का फॉर्मूला देखते हैं तो वो है capital G ME upon RE square. ये कहां पर है, एट सरफेस, जमीन की सरफेस पर। एग्रीड। तो इस कंडीशन के हिसाब से अब जो ग्रेविटी है उसको मैं जी डैश कह देता हूं। तो कैपिटल जी एम ई, इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा मैस पे ऊपर जाते हुए। रेडियस पहले जमीन की सेंटर से सरफेस तक का डिस्टेंस आर ई था तो मैंने आर ई पे स्क्वायर लगाया। अब सेंटर से जहां पर मालूम करने को बोल रहा है ये डिस्टेंस किसके बराबर है, 4 RE पे, तो इसके ऊपर स्क्वायर अप्लाई कर दीजिए, G M E upon square 4 पे लगाइए तो 16 और साथ में आर ई स्क्वायर। तो मुझे बताइए 1/16 और ये सारी चीज, ये सारी G M E upon R E square, क्या यही जी नहीं है? तो हमारे पास क्या हुआ, जी डिवाइडेड बाय 16, ये मेरा जवाब है। So 1/16 G, that's my answer. Okay, next one 30, the rate of doing work, power कहते हैं हम लोग इसको, is zero when the angle between force and the velocity. तो मुझे बताइए पावर का फॉर्मूला F dot V, तो अगर आप इसमें से डॉट हटा दें तो F V cos theta, तो ये पूरा आंसर कब जीरो होगा, जब कॉस कितना होगा 90, कॉस 90 कितना होता है जीरो, जीरो को मल्टीप्लाई करें वी से एफ से, पूरा आंसर जीरो हो जाएगा, तो it should be 90। तो जो angle between force and velocity वो कितना होना चाहिए, 90 होना चाहिए। नेक्स्ट वन 31 कह रहा है the ocean tides are caused by, ocean tides यानी जमीन, आपने समंदर में देखा होगा टाइड्स आती हैं, यानी मद्दो जज़र जिसे बोलते हैं, मद्दो पानी ठाटा मारता है उछलता है। तो इसकी वजह क्या है, इसकी वजह यह है कि कोई चीज़ है जो पानी को खींच रही है, लेकिन फिर ज़मीन उसको खींचती है तो पानी ऊपर जाके वापस ज़मीन पर गिर जाता है, यानी ऊपर जाता है पानी और फिर यूं नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है फिर नीचे आता है, इसको हम कहते हैं टाइड्स। हाई टाइड्स भी होती हैं, लो टाइड्स भी होती हैं, इसकी वजह ग्रेविटी है। तो वैसे तो मैं आपको एक बात बता दूं, जब हम इंटरमीडिएट की बात करते हैं ना तो हम टू बॉडी प्रॉब्लम की बात करते हैं, यानी मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जब हम एफ पढ़ाते हैं तो capital G M1 M2 upon R square, तो हम दो मैसेज के बारे में बात कर रहे होते हैं, ठीक है। तो हम थ्री बॉडी प्रॉब्लम यानी तीन मैसेज को नहीं लाते, मैनी बॉडी प्रॉब्लम बहुत सारे मैसेज को नहीं लाते, जबकि सोलर सिस्टम में यही हो रहा है। तो बहरहाल ये क्वेश्चन अब मैं आपको उसका जवाब बता देता हूं। नॉर्मली हम कहते हैं कि चांद, ज्यादातर इसकी वजह है चांद और दूसरे नंबर पर इसकी वजह है सूरज। तो ग्रेविटेशनल फोर्स है किसकी हमारे पास, gravitational force of both the sun and the moon. मैं ये कहना चाहता हूं इंटरमीडिएट के लेवल के ऊपर फिर हमें ये कह देना चाहिए इसको सिर्फ मून, लेकिन चूंकि थ्री बॉडी प्रॉब्लम में आ रही है, लेकिन बहरहाल moon and the sun both. The least distance of distinct vision for the normal person, normal person के लिए, जवान आदमी के लिए 25 सेंटीमीटर, मिलीमीटर में 250 मिलीमीटर होगा, 250 मिलीमीटर है। एक मिनट में बाकी जवाब भी देख लूँ, एकदम इसको टिक कर रहा हूँ। 2.5 मिलीमीटर, 25 मिलीमीटर नहीं, 25 मीटर नहीं, नहीं नहीं नहीं, 250 मिलीमीटर, ठीक है। अच्छा जी, both kilowatt hour and electron volt, chapter number 7 work power and energy, work के डिफरेंट यूनिट बताए हुए हैं। वर्क के टॉपिक के खत्म होने के बाद पेज नंबर जो चैप्टर नंबर 7 है उसके तीसरे पेज के ऊपर होगा। तो याद रखिएगा किलोवाट आवर और इलेक्ट्रॉन वोल्ट दोनों एनर्जी के यूनिट हैं, अच्छे तरीके से याद रखिएगा, kilowatt hour and electron volt. Next one हमारे पास, नेक्स्ट में हमें कह रहा है कि if the velocity of the body is double and the mass is reduced to the 1/4 of the initial value, तो काइनेटिक एनर्जी हमारे पास क्या हो जाएगी? हम देख लेते हैं इसको हम करके कि काइनेटिक एनर्जी का जो फॉर्मूला है हमारे पास, काइनेटिक एनर्जी वो है हमारे पास हाफ mv square. अब वो कह रहा है कि काइनेटिक एनर्जी डैश, नई काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, के डैश कह रहा हूं, कब के वेलोसिटी हमारे पास डबल हो जाए, हाफ, ये मास है, वेलोसिटी हमारे पास 2v हो जाए, इस पे स्क्वायर कर दिया, और and the mass reduces to 1/4, और मास जो है 1/4 m हो जाए। तो कर लेते हैं इसको, ये 1/2 multiply by 1/4 times m multiply by square 2 पे लगाएं 4, ये स्क्वायर v पे लगाएं v square, 4 से 4 cancel, so half m v square, यानी सेम काइनेटिक एनर्जी आ गई। So new kinetic energy as it is ही रही, कोई फर्क नहीं पड़ा अगर हम वेलोसिटी को डबल और मास को 4 टाइम रिड्यूस कर दें। Okay, so remains the same. Okay जनाब, नेक्स्ट हमारे पास कह रहा है monochromatic, yes, monochromatic light can not be, light reflect होती है, रिफ्लेक्ट होती है, मोनोक्रोमेटिक लाइट फोकस भी हो जाती है, डिस्पर्स। देखिए आपने पढ़ा होगा कि जिस तरह लाइट को हम जब सूरज की रोशनी पानी के कतरे पे पड़ती है तो प्रिज्म वाला काम होता है और सूरज की रोशनी मुख्तलिफ रंगों में टूट जाती है। आपने पढ़ा होगा ना, वॉयलेट, इंडिगो, ब्लू, ग्रीन, सबसे नीचे रेड, विबग्योर जिसे हम कहते हैं। तो ये क्यों टूटती है? इसलिए कि सूरज की रोशनी जिसे हम वाइट लाइट कहते हैं उसमें मुख्तलिफ फ्रीक्वेंसीज की रोशनी होती है। अब जब लफ्ज इस्तेमाल हुआ मोनोक्रोमेटिक, मोनोक्रोमेटिक का मतलब एक रंग, जिसको टेक्निकल physics की जबान में एक रंग का मतलब क्या होता है? एक रंग का मतलब ये होता है कि जिसमें सारी की सारी लाइट की फ्रीक्वेंसी एक ही होगी, सेम फ्रीक्वेंसी होगी, या दूसरी जबान में सेम वेवलेंथ। याद रखिएगा, same frequency same wavelength, this is called monochromatic, chapter number 9।
तो अगर सेम फ्रीक्वेंसी है तो वो डिस्पर्स यानी मुख्तलिफ फ्रीक्वेंसीज में मजीद नहीं टूटेगी, क्योंकि अगर उसके अंदर और डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज होंगी तो हर फ्रीक्वेंसी अपने अपने हिसाब से बैंड हो जाएगी। This is called dispersion. लेकिन चूंकि है ही एक फ्रीक्वेंसी तो क्यों डिस्पर्जन होगी? Got my point? So monochromatic light में डिस्पर्जन नहीं होगी, अच्छे तरीके से याद रखिएगा। नेक्स्ट हमारे पास है, कह रहा है the one of the following is not the unit of power. Power का यूनिट नहीं है हमारे पास, तो मुझे बताएं हॉर्स पावर पावर का यूनिट है, जूल पर सेकंड, जूल का मतलब होता है वर्क और सेकंड का मतलब होता है time, work divided by time power होता है हमारे पास। किलोवाट आवर, इससे पहले भी हमने बात की है, किलोवाट आवर किसका यूनिट है हमारे पास? एनर्जी का, पावर का नहीं है, एनर्जी का है, हालांकि इसमें वॉट का लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है। और फुट पाउंड पर सेकंड आपको याद होगा कि जब हम कुछ इस तरीके से बात करते हैं, ये भी मैं आपको बता दूं कि जब हम पावर की बात करते हैं तो हम कहते हैं वर्क अपॉन टाइम, वर्क का यूनिट होता है जूल, टाइम का होता है सेकंड, जूल को हम कहते हैं न्यूटन मीटर अपॉन सेकंड। और जब हम ब्रिटिश इंजीनियरिंग सिस्टम इस्तेमाल करते हैं तो न्यूटन की जगह पर आता है फुट और मीटर की जगह पर आता है हमारे पास, सॉरी न्यूटन की जगह पर हमारे पास आता है पाउंड LB और मीटर की जगह पे आता है फीट और सेकंड। तो फीट पाउंड पर सेकंड या पाउंड फीट पर सेकंड, ये भी पावर का यूनिट है। तो ये जो लिखा हुआ ना फुट पाउंड पर सेकंड, ये भी पावर का यूनिट है। तो कौन सा पावर का यूनिट नहीं है? Kilowatt hour. Okay, ये मैंने सारी एक्सप्लेनेशन दे दी है, मेरा ख्याल है समझ में आ रही होगी। Okay ji, the range of the audible sound, मेरा ख्याल है बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, 20 से 20,000 हर्ट्ज तक इंसानों के लिए। ओके जनाब, the rate of change of angular momentum is called torque. दो बातें, rate of change of linear momentum force, rate of change of angular momentum torque. रट लेना है इसको दोनों को अच्छे तरीके से, ठीक है। लीनियर मोमेंटम का चेंज हो तो आपने क्या बोलना है? फोर्स। एंगुलर मोमेंटम का चेंज हो तो टॉर्क। नेक्स्ट हमारे पास the direction of angular momentum to the plane of the position vector and the linear momentum is at. थोड़ा सा एक क्वेश्चन की अंग्रेजी ऐसी है, जरा समझने में एकदम से नहीं समझ में आ रहा। कह रहा है direction of angular momentum, angular momentum की डायरेक्शन बतानी है टू the plane of, यानी एंगुलर मोमेंटम इनके साथ, इनकी प्लेन के साथ कौन सा एंगल बना रहा है, किसके? आर और लीनियर मोमेंटम के साथ। सो अगर हम एक सर्कल की बात करते हैं, सेंटर से लेकर सरकमफेरेंस तक का डिस्टेंस हमारे पास रेडियस होता है, यहाँ वो पार्टिकल है पी और ये है वो डायरेक्शन जिस डायरेक्शन में वेलोसिटी है और इसी डायरेक्शन में हमारे पास लीनियर मोमेंटम होगा। तो रेडियस और लीनियर मोमेंटम दोनों 90 डिग्री होते हैं और इन पर परपेंडिकुलर, इस तरह परपेंडिकुलर, तो जो कि हम तस्वीर में ऐसे करके बनाते हैं, this is the angular momentum. So angular momentum R और P दोनों के ऊपर, वैसे भी अगर आप फॉर्मूला लगाएं तो R cross P, तो क्रॉस प्रोडक्ट की डायरेक्शन क्या होती है, अगर आपने वेक्टर पढ़ा है, इन दोनों पर परपेंडिकुलर होती है, ऐसे ही है ना। पहले वेक्टर की डायरेक्शन में हाथ को रख के दूसरे की डायरेक्शन में उंगलियों को रोटेट करें तो थम्स आउटसाइड the plane, तो परपेंडिकुलर होगा। तो परपेंडिकुलर मतलब है 90 डिग्री। जो मुझे इस क्वेश्चन को पढ़ के समझ में आया मैंने उस हिसाब से जवाब को मार्क कर दिया, ठीक है।
Okay, number 40, Young double slit experiment में फ्रिंज स्पेसिंग का फार्मूला ये पहले भी आ चुका है हमारे पास डीजे में, lambda L upon D. So fringe spacing is lambda L upon D. The resistance in the flow of fluid, अब कोई फ्लूइड यानी बहने वाली चीजों की में जो रेजिस्टेंस होती है उसे हम कहते हैं fluid friction, viscous drag, viscosity. So this is called viscosity, coefficient of friction नहीं, ठीक है, this is called viscosity. The weight of the man 600 newton जमीन पर है, उसका वेट मून पर क्या होगा जहां पे ग्रेविटी, जमीन की ग्रेविटी का 1/6 है। तो बिल्कुल सीधी सीधी सी बात है, देखिए हम जानते हैं कि वेट का फॉर्मूला होता है mg। अब अगर मून पर ग्रेविटी मालूम करनी है, m मैंने मून के लिए लिखा है, ठीक है, ये m जो है ये मून के लिए, तो मुझे अगर वेट मून पे मालूम करना है तो मैस तो चेंज नहीं होता, तो ग्रेविटी भी किसकी लिखूंगा, मून की लिखूंगा, है ना। तो मुझे बताइए कि अब ये मेरे पास क्या हो जाएगा, m, और साथ में ग्रेविटी जो मून पर है वो मुझे उसने कितनी दी है, जमीन की ग्रेविटी का 6, कैसे नहीं लिखा हुआ, यस g/6। तो वेट जो मून पर है वो कितना हो जाएगा, ये mg, तो हमारे पास mg तो वेट बना जो कि हमें 600 न्यूटन दिया हुआ है, तो मैंने इसको लिखा 600 डिवाइडेड बाय 6, तो ये बन गया 100 न्यूटन। सो मेरा जवाब है 100 न्यूटन, ठीक है। Thank you so much. ये हमने गवर्नमेंट कॉलेज फॉर मेन के जो है वो MCQ solve कर लिए, अच्छे MCQs बनाए हुए थे इन लोगों ने। स्टिल if you think कि आपको कोई चीज़ पूछनी है तो आप मुझे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। और thank you so much, अल्लाह हाफिज़।